वेलकम टो लेन अफ्लेन ग्यान चनल मैंनेम इस गोरव दोस्तों आप जानती हैं कि मैं जितनी भी जोब के अपडेट्स लेकर आता हूं आपकी रिकस्ट पर रिलेकर आता हूं यह जोब के अपडेट्स भी मैं आपकी रिकस्ट पर रिलेकर आया हूं अगर आप हमारे चैन्स का reply नहीं कर पाया दोस्तों sorry इसके लिए कल का तो मैं आपका reply कर दूंगा चैनल में कुछ इशू आ रहा था इस वज़ी से reply नहीं कर पाया तो आज आपके कमेंट की reply या कल तक आपको सारे के सारे मिल जाएंगे तो आपको चिंता करने की जुरूत नहीं तो इसमें बात करते ऑं पोस्त नेम की अप्रेंटिस के पोस्त है जिसमें फिटर, मैकेनिक वेल्डर, इलेक्ट्रीशन, मेकैनिक मोटर वीकल, मेकैनिक डीजल, लेबरेटरी असिस्चन, इलेक्ट्रोनिक, मेकैनिक, पेंटर, पीए, एस, डबल ए, कारपेंटर, पाइ, फिटर, टेनर, और इस तरह के यह पोस्ट है, तो वेस्टन रेलवे में जोब निकली है, इस करेंगे, तो आपके सामने ऐसा आइकन दिख जाएगा आपको, और आप जो है, वहाँ से फोर्म डाउनलोड कर सकते हैं, फोर्म, क्यूंकि ओफलाइन फोर्म है, इसका ओनलाइन नहीं है, आपको फोर्म की जुरत पड़ेगी, तो हम आपको फ्री ओफोज वो सारे के सारे प्रोवाइट कर देंगे, तो डिटेल्स की और बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चाहबीत है, सब्सक्राइब नहीं किया, तो इससे सब्सक्राइब कर सकते है, वीडियो के डिचो जो लालकर का बटन है, इस पे क्लिक करके, और बैल आइकन पे क्लिक कर करें, ताकि आपसे एक भी लेटेज जो जोब का नोटिविकेशन मिस्सना ओ, और आप लाजडेट से पहले फोर्म को फिल कर पाये, बढ़ते हां आगे, यह जो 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 बहु की आप इसका फोर्म फिल कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि आप जो है दिल्ली में राते ह जो आपकी location होगी fee structure की बात करें तो अन्जवर OBC के लिए 100 रपे fee से SCHT physically handicap और female के लिए कोई fee नहीं है fee आपको कैसे pay करनी है DD के दोरा या postial order के दोरा तो किसी किसी में DD के दोरा किसी किसी में postial order के दोरा आपको fee pay करनी है age limit की बात करें तो 15 से 24 साल के जो students है इसका form fill कर सकते है age relaxation SCHT को 5 साल का यहीं SCHT जो है इसका form 29 साल तक fill कर सकते है और OBC को 3 साल का वो इसका form 27 साल तक fill कर सकते है उसके बाद यह vacancy details है तो post ने मैंने आपको बताई दिये थे apprentices की post है इसके अलावा और भी different different state की different different post है तो number of post की बात करें तो 1306 post है total जिसमें एमदाबाद 388 मुंबई 592 वडोद्रा 239 प्रतापनगर 43 राजकोट 54 तो यह हर किसी division में different different जो है इन्होंने numbers रखे हैं post के education qualification की बात करें तो आपको 10 पास होना है साथ और आपको ITI किया होना जरूर ही है mode of selection की बात करें तो candidate का selection जो है merit इसके base पर होगा कोई भी return test नहीं होगा कोई भी interview नहीं होगा आपके 10 वी के और ITI के marks देखे जाएंगे कि किस के अच्छे हैं और उसके base पर ही आपका randomly selection किया जाएगा उसके बाद यह कुछ important dates है कि आप form कब तक fill कर सकते हैं किस जो है area का हमदाबाद की बात करें तो 12, 11 12, 17 तक आप इसका form fill कर सकते हैं मुंबई 9, 11, 2017 वडोदरा 23, 11, 2017 प्रतापनकर 29, 11, 2017 राजकोट 17, 11, 2017 उसके बाद यह मैंने मुंबई का बताया है सबसे बहले आपको और form भी प्रोवाइड किया है form दोस्तों आपको मेरे facebook page से मिल जागा है comment box में कोशिश करूँगा कि link mention कर दूँ अब facebook page पे type करेंगे या facebook पे ही type कर देना online and offline ग्यान आपको वहाँ से form का link मिल जाएगा वैसे मैंने facebook page का link आपको description में दे दिया है आप उस पे click करके directly जा सकते है तो पहले मैं मुंबई के वारे में बताऊंगा जैसी कि मैंने आपको बताया था जो post वहाँ बतायी थी उसके अलबा बहुत सारी post निकलिया है तो मुंबई की बात करेंगे पहले तो So इस तरीके की vacancies निकली है यह सीधा सीधा बोर रहे है कि आपको IT किया होना चाहिए इसके लिए जिसके लिए apply करना चाहिए otherwise आप form नहीं फिल कर पाएंगे और किसके लिए कितनी vacancies है आप देखी सकते है ट्रेनिंग पीरेड एक एक साल का इसमें कुछ में दो का भी है वैसे आपको ट्रेनिंग के जोरान पैसे दिये जाएंगे आप उसकी चिंता ना करें इस टाइफेंड प्रोवाइट किया जाएगा यह और भी है यह भी आप देख सकते है उसके बाद यह भी देख सकते है मैं कुछ एलिजबिलिटी क्राइटिरिया की बात करते था हूं तो age limit मैंने आपको बताई दिया था लेकिन वो age 10, 10, 2017 को 24 साल तक या 15 साल से स्टार्ट होने चाहिए है यह कुछ और age criteria है कि SCHT के लिए कितना है OBC के लिए कितना यह भी देख लेना फी आपको जो है IP जो है इंडियल पोस्टर लोडर सोरपे का बनाना है किसके फिवर में इनके फिवर में SR, DFM, Mumbai, Central, WR इसके फिवर में आपको जो है IPO बनाना है उसके बाद यह mode of selection है आप देख सकते हैं मैंने वैसे आपको बताई दिया है कि आपका merit list के base पर selection होगा कोई भी return नहीं होगा ना ही कोई भी test होगा आपका कोई भी interview नहीं होगा कोई भी return test नहीं होगा आप यह detail पढ़ सकते हैं पूरी physically standard भी देख लें आप कि व्यक्ति को कैसा होना थी है the selected candidate will be required to pass the prescribed medical examination as per rules in force before induction into the training course so training course में जाने से पहले पहले आपको जो है fit होना है क्योंकि आपका medical test होगा इसके base पर ही आपको आगे further भुलाये जाएगा उसके बाद यह कुछ documents है जो आपको provide करने है तो 10th class का certificate देना है आपको as a proof of age यानि date of birth का proof ITI certificate देना है आपको और उसके साथ consolidated mark sheet of all the semester including final और copy of latest class certificate अगर available है तो SCST OBC का और physically handicapped certificate duly issued by the competent medical board so आपको यह भी देना है अगर आप physically handicap है तो उसके base पर apply कर रहे है the applicant should submit only one application in the prescribed form यह सीधा सीधा बोल रहे है कि आपको एक ही application देना है अगर आपका एक से ज़्यादा application हुआ तो यह form आपका reject कर देंगे तो offline form है so मैं दिखा देता हूँ आपको यह form है यह Mumbai का है बाकी जो मैंने आपको यह सारी जगाए दिखाए थी Mumbai के अलावा यह अहमदाबाद, वडोद्रा, प्रताब नगर, राजकोर तो इसके form जो है मैं आपको एक और बता देता हूँ वडोद्रा का यह form है वैसे Mumbai का इसका link मैं आपको Facebook page पर ही दूँगा मेरे Facebook page का link आपको description में मिल जाएगा उसके बाद यह address है अब बात आती है कि form को भेजना भी तो पड़ता है कहीं पर तो भेजने के लिए आपको जो इस address पर भेजना पड़ेगा यह जो मैंने address हाँ पर given है the application completed in all respect should be in close in an envelope and drop in the box kept in welfare section group floor of DRM office Mumbai Central Mumbai 400008 उसके बाद मैं आपको suggest करूंगा कि form जो है आप speed post से बेजेंगे तो जल्दी आपके पहुचने के chance है और आप Indian post का ही सहरा लेना आप किसी भी जो है अधर जैसे की अधर आप देखे होंगे private वहाँ से आपको form को नहीं send करवाना उसके बाद बात करूंगा वडोद्रा की तो वडोद्रा में आप देख सकते हैं कौन-कौन सी post है तो fitter, tenner, mechanics, welder, electrician तो वही post है जो मैंने आपको पीछे बताई थी थोड़ी सी एक दो extra होगी तो आप इसे देख लें जैसे boiler की extra है इसमें उसके बाद यह कुछ और पोस्ट है उपर eligibility criteria वही है 15-24 साल का एक और बात बता दू जो engineering background के लोग है जैसकी b-tech हो गया वो इसका form नहीं fill कर सकते हैं इन्होंने सीधा-सीधा लिखा हुआ है कि वो लोग इसके लिए apply नहीं कर सकते हैं तो यह detail आप देख लेना फी की बात करें तो फी आपको वैसी पे करनी है जैसे आपको मैंने पीछे बताया इसके फेवर में आपको IPO बनाना यानि इंडियन पोस्टल ओडर SR-DPM वडोद्रा के फिवर में और यह form कैसे मिलेगा form आपको वही मिलेगा मेरे Facebook पे पे या वीडियो को description में mode of selection की बात करें तो mode of selection वही है आपका merit list पर merit list के base पर ही आपका selection होगा merit के base पर means आपकी 10 class के marks और आपका जो IT में marks थे उसके base पर आपका selection होगा उसके बात बात करें तो यह physically standard वही same है जैसा मैंने पीछे बताया और यह document यह आपको देखने की कौन-कौन से document लगेंगे वैसे वही document जो मैंने आपके लिए मुंबई के बतायते तो ऐसे ही मैंने सारे के सारे form के link आपको video को description और अपने facebook page online और offline ग्यान जिसका link मैंने description में दे रखा है उस पर दे रखें आप form चाहें वहाँ से download कर सकते हैं या फिर video के description से so thank you so much अगर कोई दिक्कत आए यह form आपको यहाँ बेजना है दोस्तों एक बात बताना भूल गया यह form आपको यहाँ बेजना यह वड़ोद्रा का है अगर आपको कोई भी दिक्कत आए तो आप मुझे comment book से mention करें मेरे facebook page पे भी mention करें किसार हमें यह दिक्कत आ रही है मैं आपको उसका जरूर reply करूँगा और मैं कोशिश करूँगा कि यह 6 जगा जो post निकली है मैं इन में से एक का form आपको फिल करके भी बताऊं कि कैसे फिल करना है तो आप comment book से mention कीजिए वो state मुझे लगा कि जिस state पे ज़्यादा मेरे से demand आ रही है तो मैं उस पर आपके लिए form की information लेकर आ जोंगा कैसे form फिल करना और कहां पर बेजना है क्या क्या form के columns में आएगा तो धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए वीडियो को share करना ना बूले iti वालों को जरूष शेर करें और लोगों को बताएँ और अगर आप वीडियो अच्छे लगी तो वीडियो को like कर सकते हैं और हमें support करने के चैनल को subscribe कर सकते हैं धन्यवाद